फ्रेंड, आज है 24 October, तो चलिए देखते हैं आज का Current affairs. इस video में टोटल होते हैं 10 क्वेश्चंस और एक होते हैं क्वेश्चन ऑफ the day जो कि कल का सवाल है। तो सबसे पहले video में देखते हैं कल का सवाल और video के अंत में मिलेगा आज का सवाल। Bhavani Devi has represented India in, Bhavani Devi ने रिप्रेजेंट किया है इंडिया को फेंसिंग में। देखिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस तरह के सवाल एग्जाम में आते हैं। भवानी देवी जो है वो गुड परफॉर्मर है क्योंकि उन्होंने 9 टाइम्स नेशनल चैम्पियनशिप में पार्टिसिपेट किया और जीता भी है। कॉमनवेल्थ गेम में इन्होंने काफ़ी टाइम जीता है। अभी हाल में ओलंपिक्स 2020 में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और इंडिया को फेंसिंग में रिप्रेजेंट किया था। फेंसिंग यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये फेंसिंग कहलाता है। आगे बढ़ते हैं। Question number 1, how many Indian companies are producer of COVID nineteen vaccine? कितने इंडियन कंपनीज जो है वो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन को प्रोड्यूस करते हैं? देखिए अभी हाल में एक मीट हुआ, प्राइम मिनिस्टर मीट, जहाँ पे बहुत सारी कंपनीज आई और वो इंडियन कंपनीज जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रोड्यूस करते हैं वो इंडिया में टोटल 7 हैं। तो ध्यान रखें 7 जो हैं इंडियन कंपनीज हैं जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रोड्यूस करते हैं। कौन-कौन से देख लेते हैं। भारत बायोटेक पता ही है आपको, Serum Institute, Zydus Cadila, Panacea Biotec, Indian Immunologicals, my Mindfax and Biological E are the domestic pharma firm, ठीक है, जो कि इंडिया में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रोड्यूस कर रहे हैं। देखिए अभी हाल में पूरे विश्व में भारत का नाम हो रहा है क्योंकि भारत ने 100 करोड़ वैक्सीनेशन कंप्लीट कर लिया है। कब किया है बताएं? 21 October को, ठीक है। और हमने ये वैक्सीनेशन कब स्टार्ट किया था? 9 जनवरी को। 2, how many Saksham centres has launch in D A Y N R L M scheme? तो कितने सेंटर्स लॉन्च किए गए हैं? तो 152 सेंटर्स लॉन्च किए गए हैं। D A Y N R L M scheme क्या है? National rural livelihood mission scheme. देख लीजिए क्या है। 152 Saksham centres has launch in Deen Dayal Antyodaya scheme के अंतर्गत 152 सक्षम सेंटर्स लॉन्च किए गए हैं। ये सक्षम सेंटर्स कौन है, क्या है, थोड़ा जानते हैं। देखिए Saksham centres are centres for financial literacy and service delivery. जी हाँ, ये एक ऐसी सेंटर्स है जो कि फिनेंशियल लिटरेसी और सर्विस डिलीवरी की बात करता है। और इंडिया के ऐसे बहुत सारे रीजन हैं जहाँ पे लोगों को मोबाइल चलाने तो आता है, इनफैक्ट वो यूट्यूब पे भी देखते हैं, व्हाट्सएप भी यूज़ करते हैं, लेकिन जो मेन काम होता है जैसे कि सेविंग, क्रेडिट, बैंक, इंश्योरेंस, इन सब में उनकी नॉलेज इतनी होती है। तो इसीलिए ये सर्विस डिलीवरी सेंटर्स खोले जाते हैं जहाँ पे जो भी लोग हैं वो जाकर इन सेंटर से सर्विस अवेलेबल करवा सकते हैं और गवर्नमेंट के जो डिजिटल प्रोग्राम हैं उनसे जुड़ सकते हैं। तो ध्यान रखें, ये दीनदयाल अंत्योदया स्कीम के अंतर्गत है, नेशनल रूरल लिवलीहुड मिशन में रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड है ये, ठीक है। और ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंतर्गत भी आता है। Question number 3, international airport facility has started in Jammu and Kashmir recently in. देखिए इंटरनेशनल एयरपोर्ट फैसिलिटी स्टार्ट हो गया है जम्मू एंड कश्मीर में, तो कौन से एयरपोर्ट स्टार्ट हुए हैं? तो वो हुआ है श्रीनगर एयरपोर्ट, ठीक है। श्रीनगर एयरपोर्ट अब इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो गया है और श्रीनगर से अब बाहर आसानी से जाया जा सकता है, इंडिया से बाहर। और जो फर्स्ट फ्लाइट है वो एक्चुअली में श्रीनगर से शारजाह, जो कि यूएई में है, वहाँ भेजा गया है। तो गो फर्स्ट जो एक कंपनी है वो लॉन्च की है, स्टार्ट की है inaugural flight from Srinagar to Sharjah, ठीक है। तो शारजाह कहाँ है? यूएई में। देखिए ये फ्लाइट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। Which country has remove from the grey list of financial action task force? कौन सी कंट्री जो है ग्रे लिस्ट से बाहर हो गई है? तो वो कंट्री है मॉरिशस। जी हाँ, देखिए ये अच्छी न्यूज़ है। मॉरिशस और बोत्सवाना जो है अब ग्रे लिस्ट में नहीं आती है। पाकिस्तान अभी भी ग्रे लिस्ट में है, ठीक है। ये बताना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे चैनल में ये भी शेयर हो रहा है कि पाकिस्तान अभी भी है, तो बिल्कुल अभी भी है पाकिस्तान, वो ग्रे लिस्ट से बाहर नहीं हुआ है, लेकिन मॉरिशस और बोत्सवाना बाहर हो गए हैं। ये क्या है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, थोड़ा जानते हैं। देखिए ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, इसके अंतर्गत क्या होता है, जो भी कंट्री मनी लॉन्ड्रिंग या टेररिस्ट फंडिंग करती है ऐसे कंट्रीज़ को ग्रे लिस्ट में रखा जाता है और जहाँ पे बहुत ज़्यादा क्राइम होता है उनको ब्लैक लिस्ट में रखा जाता है। ग्रे लिस्ट में आने से क्या नुकसान है वो देख लेते हैं। तो आपको फिनेंशियल फंड नहीं मिल पाता है, इंटरनेशनल फंड नहीं मिल पाता है बिकॉज आपका नाम ग्रे लिस्ट में है। तो इसीलिए जो भी कंट्री से बाहर हुए हैं जैसे मॉरिशस एंड बोत्सवाना, तो ये एक गुड न्यूज़ है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। Satyajit life time achievement award 2021 has given to. Satyajit life time achievement award 2021 किसे दिया जाएगा? तो देखिए ये अवार्ड जो है वो दिया जा रहा है मैरिटन स्क्रूसिस, ठीक है, मैरिटन स्क्रूसिस को दिया जा रहा है। ये एक हॉलीवुड स्टार है मैरिटन स्क्रूसिस और हंगेरियन फिल्म मेकर स्टवेन सजैबो, ध्यान रखें नाम स्टवेन सजैबो, इन दोनों को मिल रहा है सत्यजीत रे की जो फिल्म अवार्ड है और ये अवार्ड दिया जा रहा है fifty second international film festival जो कि गोवा में हो रहा है, ठीक है, नवंबर में होने वाला है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। Token H Q has launch by, important है, टोकन एच क्यू लॉन्च हुआ है किन के द्वारा? वीज़ा, रूपे, रोजर पे, ये सारे मास्टर कार्ड हैं। तो ये लॉन्च किया गया है इन सभी के द्वारा। देखिए टोकन एच क्यू क्या है, काफ़ी न्यूज़ में है। Token H Q has launch by Razorpay with Mastercard, RuPay and Visa, यानी कि ये सभी जो कंपनी है सब मिलकर रोजर पे, मास्टर कार्ड, रूपे, वीज़ा ये इंट्रोड्यूस कर रहे हैं टोकन एच क्यू। ये क्या है थोड़ा जानते हैं। देखिए token H Q is a process, okay, जिसमें कार्ड ऑन फाइल फैसिलिटी दी जाएगी। कार्ड ऑन फाइल, इससे क्या बेनिफिट है वो देखते हैं। What happen generally क्या होता है कि जो भी हम लोग कार्ड जो यूज़ करते हैं अगर वो खो जाता है या फिर उसमें ट्रांजैक्शन इश्यूज आते हैं तो हम लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। ऐसे में बड़े बिजनेसमैन के लिए ये सपोर्ट के लिए लाया गया है ताकि अगर उनका कभी कार्ड जो है वो खो गया या ब्रीच हुआ, इलीगल इस्तेमाल किया गया, तभी उनको कोई इश्यू नहीं होगी, क्योंकि उनके जो इम्पोर्टेंट डेटा है उनको एज अ नंबर इनक्रिप्ट किया जाएगा ताकि जो चोर है वो उसको ईज़िली ले ना पाए और यूज़ ना कर पाए। तो अगर कार्ड, कार्ड आपका गिर भी जाए तो कोई बात नहीं, क्योंकि उसका कोई वैल्यू नहीं रहता है अगर आप टोकन एच क्यू प्रोसेस के अंतर्गत आ जाते हो, इसीलिए ये इम्पोर्टेंट है। Question number seven, M K M fifty four torpedo has purchase from. M K fifty four torpedo जो है इंडिया ने ख़रीदा है कहाँ से? तो देखिए इंडिया ने इसे ख़रीदा है यूएसए से। ये क्या है थोड़ा जानते हैं। ये, ये एक वॉरफेयर टूल है। देखिए ये actually anti submarine warfare tool है और इंडिया के स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंस के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इसीलिए हमने ये ख़रीदा है। तो इस पे ध्यान दें, ये बहुत ही अच्छी फैसिलिटी है, ठीक है, जो इंडिया को मिली है अमेरिका के द्वारा। और ये एक ऐसा वॉरफेयर है जहाँ पे हम सबमरीन अटैक को क्रैक कर सकते हैं और बचाए जा सकते हैं अपने कंट्री को। Question number eight, India's largest green hydrogen plant will be set up by. India का सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट सेटअप होने वाला है किसके द्वारा? तो देखिए ये सेटअप किया जा रहा है गेल के द्वारा, और कहाँ सेटअप हो रहा है ये देख लेते हैं। तो देखिए ये सेटअप हो रहा है मध्य प्रदेश में, विजयपुर मध्य प्रदेश में है, वहाँ ये सेटअप हो रहा है। और ये सेटअप किया जा रहा है गेल, जो कि एक पीएसयू कंपनी है, वो सेटअप कर रही है एक लार्जेस्ट हाइड्रोजन प्लांट, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, largest hydrogen plant. Question number nine, Nuri is in news is a, Nuri काफ़ी न्यूज़ में है, ये क्या है?
ये रॉकेट है, ओके। देखिए ये रॉकेट जो है वो लॉन्च किया गया है साउथ कोरिया के द्वारा और ये फर्स्ट इंडिजीनियस रॉकेट है जो कि साउथ कोरिया ने बनाया है। ये पहला इंडिजीनियस रॉकेट है जो कि मॉनिटर करेगा नॉर्थ कोरिया को। नॉर्थ कोरिया को क्यों मॉनिटर करेगा? क्योंकि अभी हाल में नॉर्थ कोरिया ने वर्ल्ड का सबसे डेंजरस बैलिस्टिक क्रूज मिसाइल बनाया है। क्योंकि ये मिसाइल काफ़ी डेंजरस है तो उसी की प्रोटेक्शन के लिए साउथ कोरिया ने ये रॉकेट लॉन्च किया है। इस रॉकेट का नाम है नूरी और इसका पर्पस ये है कि वो एग्जामिन करेगा, वो मॉनिटर करेगा साउथ नॉर्थ कोरिया के एक्टिविटीज़ को, ठीक है। तो ये लॉन्च किया गया है साउथ कोरिया। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया बिल्कुल पास में है, ठीक है। तो साउथ कोरिया ने ये नूरी रॉकेट लॉन्च किया है ताकि वो नॉर्थ कोरिया को वॉच कर सके, क्योंकि नॉर्थ कोरिया बहुत ही डेंजरस है। नॉर्थ कोरिया ने अभी हाल में वर्ल्ड का सबसे खतरनाक मिसाइल लॉन्च किया है। Ten, which of the following nutrients are in fortified rice? Fortified rice बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा न्यूट्रिएंट होता है फोर्टिफाइड राइस में? तो देखिए फोर्टिफाइड राइस में होता है विटामिन बी ट्वेल्व। क्वेश्चन अभी आसान लग रहा है, एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, क्योंकि फोर्टिफाइड राइस जो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अपने स्पीच में भी बोला है फिफ्टीन अगस्त के स्पीच में कि फोर्टिफाइड राइस 2024 तक सारे स्कूल में इंट्रोड्यूस कर दी जाएंगी और अभी हाल में पंजाब के दो स्कूल गवर्नमेंट स्कूल में इंट्रोड्यूस हो गए हैं। फोर्टिफाइड राइस में क्या मिलता है ये ज़रूर जान लें। फोर्टिफाइड राइस में मिलता है फॉलिक एसिड, विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है, और आयरन। तो ये तीनों चीज़ मिलते हैं और इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। Folic acid, vitamin B twelve and iron. Question of the day यानी आज का सवाल, Cambrian patrol exercise held at, कहाँ पे हुआ है एक्सरसाइज, जल्दी से बता दें। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और thanks to watch the video full.